प्यारे बच्चों, प्यार भरी नमस्कार। बच्चों, आपने कभी कहानी सुनी है? मैं आपके लिए एक कहानी लेकर आई हूँ आज। चलो मैं आपको सुनाती हूँ। कहानी है, कर भला तो हो भला। एक बार की बात है, एक जंगल में एक मधुमक्खी एक बड़ी नदी पार करके दूसरी ओर जा रही थी। बच्चों, आपको मालूम है मधुमक्खी क्या होती है? मधु का अर्थ होता है शहद। मक्खी तो मक्खी आपको जानते ही हो, शहद की जो मक्खी होती है उसको मधुमक्खी कहते हैं। वो जब बड़ी नदी पार करके दूसरी ओर जा रही तो फिर क्या हुआ? फिर नदी पार करते समय तेज हवा चलने पर मधुमक्खी नदी में गिर गई। वहां से एक कबूतर गुजर रहा था, तभी उसकी नजर मधुमक्खी पर पड़ी। मधुमक्खी की मदद करने के लिए कबूतर मधुमक्खी की ओर एक पत्ता ढूंढकर लेकर गया। फिर फिर मधुमक्खी ने कबूतर के दिए हुए पत्ते पर बैठकर नदी पार करके अपनी जान बचाई। फिर एक दिन जंगल में एक शिकारी शिकार करने आया और उसकी नज़र कबूतर पर पड़ी। फिर शिकारी ने कबूतर को देखकर अपनी बंदूक निशाना लगाने के लिए कबूतर की ओर उठाई। बच्चों, आपको पता है ये शिकारी क्या होता है? शिकारी पक्षियों और वह जानवरों को मारता है। फिर मधुमक्खी ने जब यह देखा तो कबूतर की जान बचाने के लिए शिकारी के पास जाकर शिकारी के हाथ पर काट गई। फिर मधुमक्खी के काटने पर शिकारी का निशाना चूक गया और कबूतर की जान बच गई। फिर वो दोनों वहां से खुशी खुशी चले गए, फुर्र हो गए। बच्चों, आपको मालूम है इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? मैं बताती हूँ, तो सुनो। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है, हमें बिना स्वार्थ के हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए। स्वार्थ से नहीं, स्वार्थ का अर्थ होता है मतलब, अपना मतलब नहीं देखना चाहिए, बिना मतलब के भला काम करते रहना चाहिए। कर भला तो हो भला।
आपने तो बड़े ही ध्यान से कहानी सुनी होगी, इसलिए आपका धन्यवाद।